नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपनी सीरीज चल रही है PennyShare की, तो PennyShare के अंदर एक जो आज का शेयर है वो है Orient Green Power Company Limited. Orient Green Power Company Limited. तो ओरिएंट पावर ग्रीन पावर के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए दोस्तों, जैसे कि अपने PennyShare की सीरीज चले तो उसके अंदर हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो PennyShare के अंदर मूवमेंट बन रहा है, यानी कि काफ़ी सारे PennyShare है बट जिनके अंदर मूवमेंट रहता है, अपर सर्किट लोअर सर्किट और मौके मिलते रहते हैं, तो उन्हीं शेयरों को हम लोग एनालाइज कर रहे हैं, उन्हीं शेयरों को आप लोगों को तक अपडेट दे रहे हैं। तो देखिए Orient Green Power के अंदर पहले भी मैंने कॉल दिया था, जब उसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था तो मैं बताऊंगा क्या कॉल दिया था। तो जब उसका रिजल्ट आया था, जब मैंने बताया था उसमें लोअर सर्किट लगेगा। तो चलिए बात करते हैं, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए Orient Green Power Limited basically company किसमें ग्रीन पावर के नाम से समझ आ रहा है, रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर कंपनी है और वाइंड विंड पावर बनाती है, विंड पावर के द्वारा कंपनी पावर जनरेशन के अंदर है, ठीक है ना। बेसिकली काम इसका चेन्नई वेस्ट कंपनी है। तो इसके ऊपर पहले भी मैंने डीप एनालाइज करके बताया था, कंपनी का ओवर ओवरव्यू यही है। विंड पावर के अंदर कंपनी ऑलरेडी वर्किंग कर रही है और ग्रीन पावर को लेकर जिस तरह से government day by day improvement चाहती है, तो उस हिसाब से भारत जिस तरह से ग्रीन पावर की तरफ अग्रेसिव हो रहा है, तो उसमें आने वाले टाइम पे ये जो कंपनी होने वाली है इन्हों के सेक्टर की तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि ग्रीन पावर को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है। तो बात करते हैं इसके अंदर कैसा है, इसका मार्केट कैप कैसा रहेगा, ये सब चीज़ों पर बात करते हैं। तो पहले सबसे पहले समझते हैं इसका फ्राइडे के दिन इसका ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा वो देखते हैं सबसे पहले हम लोग। देखिए फ्राइडे के दिन ये पूरा पाँच परसेंट का सर्किट लगा के बंद हुआ, ठीक है। तो ये ओपन होता बारह रुपये पचानवे पैसे पे, हाई मारा तेरह रुपये पच्चीस पैसे का, लो मारा है बारह रुपये पंद्रह पैसे का। फिफ्टी टू हाई है इसका अट्ठाईस रुपये पैंतालीस पैसे का, फिफ्टी टू लो है एक रुपये अस्सी पैसे का, फिफ्टी टू लो है एक रुपये अस्सी पैसे का। पाँच दिन के अंदर इसने अभी तक हमारे को साढ़े नौ परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। वन मंथ के अंदर माइनस छत्तीस परसेंट रिटर्न दिया हमारे को, साढ़े छत्तीस परसेंट। और सिक्स मंथ के अंदर अभी तक इसने साढ़े तीन सौ परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। अगर आपके पास सिक्स मंथ पहले, यानी देख लीजिए ना फिफ्टी टू लो इसका दो रुपये मान लीजिए, आज तेरह रुपये, तो फिर भी अगर आपके पास उस लेवल पर हो तो आप अच्छे खासे प्रॉफिट में होगा। साढ़े तीन सौ प्रॉफिट दिखा रहा है, साढ़े तीन सौ परसेंट प्रॉफिट दिखा रहा है सिक्स मंथ के अंदर। ईयर टू डेट के अंदर तो चौंतीस परसेंट रिटर्न दिया माइनस में। तो कंपनी कब से, छः दिसंबर से है, दो हज़ार सोलह से है और इसका हेडक्वार्टर चेन्नई के अंदर ही है, चेन्नई वेस्ट कंपनी है। तो देखिए छः महीने पहले भी आपके पास शेयर होता तो छः महीने पहले भी आप भी अभी भी अच्छे खासा प्रॉफिट में, जिसमें करेक्शन के बाद सिर्फ फिर, फिर से शेयर के अंदर अप ट्रेंडिंग के मूव देखने को मिल रहे हैं। अब समझते हैं इसका मार्केट का समझते हैं। सबसे पहले हम देखिए इस पर जब भी मैंने मार्केट का बताया था आपको, जिसको क्वार्टर थ्री रिजल्ट दिया था, तो Orient Green Power Limited आपको Nse Bse दोनों पर रजिस्टर्ड कंपनी। आज की रेट में इसका मार्केट कैप है एक हज़ार दो करोड़ रुपये का, स्टॉक पी चल रहा है चालीस का, स्टॉक आर ओ सी इसका चल रहा है थ्री पॉइंट नाइन्टी नाइन परसेंट का, बुक वैल्यू इसका छः रुपये इक्यानवे पैसे का है और रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका माइनस में इलेवन पॉइंट नाइन परसेंट है। डिविडेंड कंपनी नहीं देता, इसका फेस वैल्यू दस रुपये का है। देखिए कोई पॉजिटिव साइन है, बाकी सारे नेगेटिव है।
सारे नेगेटिव पॉइंट्स है इसके अंदर, कोई पॉजिटिव नहीं है। इसके कर्जा दिन देने के दिन भी बढ़ा ली इसने, देखे 120 से बढ़ा के इसने 146 कर ली है, ठीक है। रिटर्न ऑफ इक्विटी भी इसका तीन साल में माइनस में साढ़े पाँच परसेंट है और कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ भी इसके कम है, यानी माइनस में two point seventy nine percent है और क्वार्टर क्वार्टर वाइज रिजल्ट भी कम दे रही है, ठीक है ना। और कंपनी इंटरेस्ट कवरेज रेशो भी लो है इसका। अब इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट का ओवरव्यू कर लेते हैं। पहले मैंने भी ओवरव्यू करा था, जब भी आपको बताया था यहाँ से गिरावट हुई थी। तो देखिए क्वार्टर थ्री के अंदर इनकी टोटल सेल थी बयासी पॉइंट तिरपन करोड़ रुपए की, ऑपरेशन प्रॉफिट आया था इनको अट्ठावन पॉइंट सत्तर करोड़ रुपए का और नेट प्रॉफिट इनका आया था फाइव पॉइंट पाँच पॉइंट सत्तानवे करोड़ रुपए का और ईपीएस हुआ था इनका जीरो पॉइंट जीरो एट का। और लास्ट क्वार्टर सेल थी एक सौ पंद्रह करोड़ से घट के बयासी करोड़ हुई, पिचासी करोड़ से घट के ऑपरेशन प्रॉफिट अट्ठावन करोड़ हुआ, इकसठ करोड़ से नेट प्रॉफिट घट के पाँच करोड़ हुआ और ईपीएस हमारा जीरो पॉइंट एटी टू से घट के जीरो पॉइंट एटी एट हुआ था। आप देख सकते हैं इस तरह के क्वार्टर क्वार्टर वाइज डाउनफॉल है। अब ये कंपेरिजन लास्ट ईयर सेल थी इक्यावन करोड़, तो ये वाइज सेल में बढ़त देखने को मिली और ऑपरेशन प्रॉफिट हमारा सत्ताईस करोड़ था, वो बढ़ के अट्ठावन करोड़ हुआ और नेट प्रॉफिट हमारा माइनस में बीस करोड़ था, वो बढ़ के हुआ पॉजिटिव में पाँच करोड़ हुआ था और ईपीएस हमारा जीरो पॉइंट अट्ठाईस से बढ़ के पॉजिटिव में जीरो पॉइंट एट हुआ। तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज तो रिजल्ट ख़राब था, बट ईयर वाइज रिजल्ट अच्छे थे। तो तब मैंने बोला था कुछ समय के लिए लोअर सर्किट लगा, फिर वहाँ से तेज़ी देखने को मिलेगी। अब दिखा दो कैसे। अब देखते हैं सबसे पहले हम इसका क्वार्टर थ्री रिजल्ट कब आया था। क्वार्टर थ्री का रिजल्ट इसका आया था उन्नीस जनवरी को। अब हम सीधे इसके चार्ट पे चलते हैं, तो चार्ट पे ओवरव्यू समझते हैं बाकी का, ठीक है। तो उन्नीस जनवरी का इसका रिजल्ट आया था, ये देख सकते हैं। ये जो कैंडल बनी अट्ठारह तारीख को, उन्नीस तारीख के बाद से इसमें अच्छा खासा लोअर सर्किट लगा है। ये देखिए अब यहाँ से करेक्शन हुए। तो जब मैंने आपको हमेशा बोला जब भी किसी शेयर के अंदर मूवमेंट बनेगा, जब तेज़ी को चाहे गिरावट का हो, मैं आपको ओवरव्यू जरूर दूंगा, शेयर के अंदर मूवमेंट बताऊंगा कि आगे आने वाले आने वाले टाइम पे कैसे मूवमेंट रहने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पे एक सपोर्ट पे थी, इस लेवल पे एक सपोर्ट लिया, देखिए यहीं पे एक सपोर्ट था, यहीं से वापस शेयर ने फिर से एक राउंडिंग पैटर्न सपोर्ट लिया, फिर से अब ट्रेंडिंग तरफ जा रहा है। और देखिए एम एस सी डी पूरा पूरा यानी यहाँ पे गैप अप हुआ था, पूरा फिल करके अब आर अब ट्रेंडिंग तरफ और आर एस आई भी अब पूरा राउंडिंग पैटर्न बना रहा है, देख सकते हैं आप। तो अच्छी खासी तेजी देखने को मिलेगी इस शेयर के अंदर। मूवमेंट बन चुके हैं तेजी के, फिर से लोअर सर्किट की जगह अब अपर सर्किट जाने को तैयार है। शेयर के अंदर मूवमेंट फिर से स्टार्ट हो चुका है। अगर आपके पास होल्ड रखिए, अगर फ्रेश बाइंग कर चाहिए। अब देखिए दूसरा करेक्शन जो इसमें आएगा वो आएगा सोलह रुपये के आसपास। सोलह रुपये पे करेक्शन होगा, जब सोलह का लेवल अगर टारगेट सोलह के ऊपर क्लोज हो गई है, देख सकते हैं आप, एक करेक्शन सोलह पे, यहाँ पे तेरह की करेक्शन पे इन्हें सपोर्ट ली, यहीं से वापस अब ट्रेंडिंग की तरफ आ चुका है, देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे भी करेक्शन हुआ था तेरह रुपये के आसपास। देखिए कल के दिन भी इसमें फ्राइडे दिन एक करेक्शन हुआ यहाँ पे। ऐसे ही सोलह रुपये के लेवल पे आपको देखने को मिला, जैसे ही राउंडिंग पैटर्न पूरा बनेगा सोलह के आसपास आएगा। जब ये सेवन डेज के एवरेज ट्वेंटी वन डेज के एवरेज क्रॉस करेगी तो और इसमें तेजी देखने को मिलेगी, क्योंकि देख सकते हैं आप ये हंड्रेड डेज के एम ए को बिल्कुल टच करके वापस गया शेयर। तो आप देख सकते हैं यहाँ से फिर से तेजी देखने को मिलेगी। दूसरी करेक्शन अगर सोलह के लेवल को क्रॉस कर जाता है तो दूसरी करेक्शन हमारे को बाईस रुपये के लेवल पे देखने को मिलेगी जल्दी। अब इसमें ट्रेंड अब ट्रेंडिंग की तरफ आ चुका है। अब यहाँ से शेयर के अंदर तेजी देखने को मिलेगी फिर से। चार्ट पे इंडिकेशन अच्छे खासे दिख रहे हैं डेली चार्ट पे। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.